आज की इस वीडियो के अंदर हम 15 ऐसे एमसीयू के एक्टर्स की बात करेंगे जिन्होंने एमसीयू के अंदर एक से ज़्यादा मार्वल कैरेक्टर्स निभाए हैं। तो आखिर वो एक्टर्स कौन से और उन्होंने कौन से रोल्स निभाए हैं, उसे जानने के लिए आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। इस लिस्ट में सबसे पहले आती हैं गैमा चैन, जिन्हें हमने देखा था एटर्नल्स मूवी के अंदर सरसी के रोल में, जो कि एक बहुत पावरफुल सुपर हीरो थी। पर क्या आपको पता है कि इससे पहले भी ये एक एमसीयू की मूवी के अंदर दिख चुकी है विलन के रोल में, और इस मूवी का नाम है कैप्टन मार्वल, जिसके अंदर हमें ये दिखी थी मिनर्वा के रोल में। पर हो सकता है काफ़ी लोग इन्हें ना पहचान पाए क्योंकि वहाँ पे इनकी पूरी स्किन का कलर ब्लू था। इसी वजह से मैं भी पहली बार में पहचान नहीं पाया था, लेकिन जब मैंने रिसर्च की तो मुझे पता लगा कि इन्होंने ही वो रोल निभाया था। वैसे इस रोल के लिए, यानी कि सरसी के रोल के लिए खुद केविन फाइगी ने अप्रोच किया था, जिसके बाद हमें सरसी के रोल में फिर एक बार गैमा चैन देखने को मिली थी। हमारे सेकंड एक्टर जो कि एक से ज़्यादा रोल निभा चुके हैं मतलब कि बहुत सारे रोल एक ही मूवी के अंदर निभा चुके हैं, जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते, जिनका नाम है टाइका वाइटिटी। अब आप सोचेंगे कि इनकी पहली मूवी तो थॉर रैग्नारॉक थी, जिसके अंदर इन्होंने डायरेक्ट किया था उस मूवी का, और साथ ही साथ उसके अंदर एक्टिंग भी की थी, लेकिन उसके अंदर ये तो सिर्फ़ कॉक के रोल में थे। तो आखिर कैसे एक मूवी के अंदर बहुत सारे रोल्स हो सकते हैं, तो उसके बारे में आपको नहीं पता, मुझे भी नहीं पता था, लेकिन मुझे पता लग गया और मैं अब आपको बताता हूँ कि इन्होंने उस मूवी के अंदर चार चार रोल निभाए थे। पहला था कॉर्ग, दूसरा था थ्री हेडेड एक एलियन था, उसका रोल भी इन्होंने निभाया था। उसके तीन सर थे। अगर आपने हल्क वर्सेस थॉर की फाइट देखी है तो उसके अंदर आपने कॉर्ग के पीछे एक थ्री हेडेड एलियन देखा होगा, जिसके एक सर का मोशन कैप्चर दिया था टाइका वाइटिटी ने और दूसरे सर का मोशन कैप्चर दिया था क्रिस हेम्सवर्थ ने, यानी कि थॉर ने खुद मोशन कैप्चर दिया था। उसके साथ में अगर आपने इस मूवी के मेन विलन सार्टर को देखा है तो उसका मोशन कैप्चर दिया था टाइका वाइटिटी ने। इसका मतलब इस मूवी का यानी थॉर रैग्नारोक का मेन विलन टाइका वाइटिटी ही थे। साथ ही साथ लास्ट वाला रोल सुन के तो आप पूरी तरीके से शॉक्ड हो जाएँगे, क्योंकि टाइका वाइटिटी ने जब ब्रूस बैनर नहीं रहते थे सेट पे तो उन्होंने हल्का मोशन कैप्चर भी दिया था, जिसके बारे में पूरी मूवी देखते मुझे कुछ भी पता नहीं चला, मुझे कहीं से नहीं लगा कि ऐसा हो सकता, मुझे तो कुछ भी पता नहीं लगा था। लेकिन रिसर्च के दौरान पता लगा कि कौन कौन से मोशन कैप्चर टाइका वाइटिटी ने दिए थे। और मुझे लगता है कि जितना शॉक्ड इस इन्फॉर्मेशन ने मुझे किया था उतना आपको भी किया होगा, इसीलिए आप अभी इस वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको पहले से पता था या नहीं। हमारे थर्ड एक्टर हैं क्रिस इवांस, जिन्होंने दो दो मार्वल के कैरेक्टर्स का रोल निभाया। आप सोच रहे होंगे कि ऐसे कैसे हो सकता है, हमने एमसीयू के अंदर सिर्फ़ एक ही बार क्रिस इवांस को देखा कैप्टन अमेरिका के रोल में। तो रुकिए, क्या आपने फैंटास्टिक फोर मूवी देखी है जो कि पहले आई थी, जिसके दो पार्ट्स पहले आए थे? उसके अंदर हमें क्रिस इवांस ह्यूमन टॉर्च के रोल में देखने को मिले थे और फैंटास्टिक फोर मार्वल के ही कैरेक्टर्स हैं और उनके राइट्स मार्वल के पास वापस आ गए हैं। आपने देखा होगा डॉक्टर स्ट्रेंज टू मूवी के अंदर, जहां पे हमें मिस्टर फैंटास्टिक एक बार फिर देखने को मिले थे। हमारे फोर्थ एक्टर हैं माइकल बी जॉर्डन, जिन्हें आपने देखा होगा किल मॉन्गर के रोल में ब्लैक पैंथर मूवी के अंदर। पर क्या आपको यह पता है कि इससे पहले मार्वल के एक और रोल के अंदर दिख चुके हैं जिसका नाम है ह्यूमन टॉर्च? आपने सही सुना, अभी जिस रोल के अंदर क्रिस इवांस थे पहले वाली फैंटास्टिक फोर मूवी के अंदर, उसी का रोल इन्होंने निभाया है फैंटास्टिक फोर की रिबूट के अंदर जो 2015 में आया था। उसके अंदर ये ह्यूमन टॉर्च बने थे और वो मूवी बहुत बेकार थी, फ्लॉप हो गई थी, लेकिन फिर भी इनकी एक्टिंग उस मूवी के अंदर भी काफ़ी कमाल की थी और ये निखर के हमें दिखे किल मॉन्गर के रोल में ब्लैक पैंथर मूवी के अंदर, जिसके बारे में तो आप सब लोग पहले से ही जानते हैं। हमारे फिफ्थ एक्टर हैं रायन रेनॉल्ड्स, जिन्हें आपने डेडपुल के रोल में देखा होगा, डेडपुल की मूवीज़ के अंदर और एक्समैन की मूवीज़ के अंदर भी देखा होगा, जहाँ पे पहली बार हमें डेडपुल के रोल में देखने को मिले थे बिना अपने सूट के। लेकिन क्या आपको पता है कि इससे पहले ब्लेड मूवी की ट्रिलॉजी के अंदर भी हमें ये दिख चुके हैं हैनिबल के रोल में। हो सकता है कि आपको ना पता हो, लेकिन ब्लेड मूवी एमसीयू का ही पार्ट है और उसके ऊपर फ्यूचर में एक मूवी भी बनने वाली है। हमारे सिक्स एक्टर हैं बेनेडिक्ट कम्बरबैच, जिन्होंने डॉक्टर स्ट्रेंज टू मूवी के अंदर दो दो रोल निभाए थे। अब आप सोचेंगे कि आखिर ये कैसे पॉसिबल हो सकता है, हमने तो बेनेडिक्ट कम्बरबैच को सिर्फ डॉक्टर स्ट्रेंज के रोल में देखा था डॉक्टर स्ट्रेंज मूवी के अंदर, लेकिन क्या आपने उस मूवी का एंड का सीन देखा है जहां पे डोरमामू और डॉक्टर स्ट्रेंज आमने सामने होते हैं? तो मैं आपसे सिर्फ एक सवाल पूछना चाहूंगा कि आखिर डोरमामू का रोल किसने निभाया था, मतलब मोशन कैप्चर किसने दिया था और आवाज़ किसने दी थी? तो उसका उत्तर है बेनेडिक्ट कम्बरबैच, क्योंकि उन्होंने ही डोरमामू का मोशन कैप्चर दिया था और आवाज़ दी थी, खाली आवाज़ को मिक्स करके थोड़ा डीप कर दिया था ताकि आवाज़ बिल्कुल सेम ना लगे। हमारी सेवन्थ एक्ट्रेस है मिशेल यो, जो हमें सबसे पहली बार देखने को मिली थी Guardians of the Galaxy two movie के अंदर। लेकिन क्या आपको पता है उसके बाद ये हमें सैंगची मूवी के अंदर भी देखने को मिली थी सैंगची के आंट के रोल में। अब मुझे भी पता है कि मैंने Guardians of the Galaxy two movie के अंदर इन्हें देखा था, लेकिन मेरे दिमाग में ही नहीं आया, रिसर्च के दौरान ही मुझे पता लगा कि हाँ ये हमें दो दो बार दिख चुकी है एमसीयू के अंदर। हमारे नेक्स्ट एक्टर हैं यानी कि एट्थ एक्टर हैं जॉन फैवरो, जिन्हें हमने सबसे पहली बार देखा था 2008 की आयरन मैन मूवी के अंदर, जिनका नाम हैप्पी था, जो कि आयरन मैन के दोस्त थे, सेक्रेटरी थे, मतलब कि सब काम वही करते थे आयरन मैन के। लेकिन क्या आपको पता है कि 2003 में आई हुई डेयर डेविल मूवी के अंदर भी हमें जॉन फैवरो देखने को मिले थे फॉगी नेल्सन के रोल में। लेकिन एक चीज हो सकता है जो आपको ना पता हो कि 2008 में आई हुई आयरन मैन मूवी को इन्होंने ही डायरेक्ट किया था, ये उस मूवी के डायरेक्टर थे और उस मूवी के लिए कोई स्क्रिप्ट नहीं लिखी गई थी। साथ ही साथ आयरन मैन के रोल के लिए जब रॉबर्ट डाउनी जूनियर को कास्ट किया जा रहा था तो उनके ऊपर बहुत सारे क्रिमिनल केसेस थे, इस वजह से उन्हें रिजेक्ट कर दिया गया था, उन्हें नहीं लिया जा रहा था। बड़ा प्रेशर डाला था इन डायरेक्टर ने यानी कि जॉन फैवरो ने मार्वल वालों के ऊपर, ताकि वो लोग एग्री हो जाएं रॉबर्ट डाउनी जूनियर को मूवी के अंदर लेने के लिए, क्योंकि वो लोग बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहते थे अपने बहुत से कैरेक्टर्स को दाव पे लगा के, मतलब कि उनको गिरवी रख के वो इस मूवी को बना रहे थे और अगर ये मूवी फ्लॉप हो जाती तो उनका सारा पैसा डूब जाता, इसीलिए वो रॉबर्ट डाउनी जूनियर को नहीं लेना चाहते थे क्योंकि उनके ऊपर बहुत से केसेस थे। लेकिन फिर भी जॉन फैवरो की और रॉबर्ट डाउनी जूनियर की बहुत सी कोशिशों के बाद आयरन मैन के रोल के लिए रॉबर्ट डाउनी जूनियर को कास्ट कर लिया गया। हमारे नाइन्थ एक्टर हैं कैनी चॉय, जिन्हें हमने सबसे पहली बार देखा था Captain America the First Avenger movie के अंदर, जो वर्ल्ड वॉर टू के एक सोल्जर थे जो कि हाइड्रा की जेल के अंदर बंद थे जब तक कि कैप्टन अमेरिका अपने दोस्त बकी को छुड़ाने नहीं गए थे वहां पे, जिसके बाद उन्होंने इन सभी को आज़ाद कर दिया था और ये लोग कैप्टन अमेरिका के साथ वापस आ गए थे अपने बेस पर। लेकिन उसके बाद हमें ये फिर देखने को मिले थे स्पाइडरमैन होम कमिंग मूवी के अंदर प्रिंसिपल मोरिटा के रोल में, जो कि पीटर पार्कर के प्रिंसिपल थे। लेकिन अब आप ये सोच रहे होंगे कि आखिर ये बंदा इतने समय तक ज़िंदा कैसे रहा और ये जवान कैसे रहा, तो उसका जवाब भी हमें वहीं पर मिल जाता है। वहाँ पे पीछे एक फ़ोटो देख सकते हैं, जिसमें हमें इनके दादाजी की फ़ोटो देखने को मिलती है, यानी कि जिम मोरिटा की फ़ोटो देखने को मिलती है और ये उनके ग्रैंड चाइल्ड हैं, यानी कि प्रिंसिपल उनका पोता है। हमारे नेक्स्ट एक्टर हैं, यानी कि टेंथ एक्टर हैं सॉन गन, जो हमें देखने को मिले थे सबसे पहले Guardians of the Galaxy movie के अंदर फ्रैंकलिन के रोल में। लेकिन उसके साथ में इन्होंने रॉकेट का मोशन कैप्चर भी दिया था, साथ ही साथ इन्होंने ग्रूट का मोशन कैप्चर भी दिया था। लेकिन ग्रूट की आवाज़ विन डीजल देते हैं, ये उसकी आवाज़ नहीं देते, ये सिर्फ़ मोशन कैप्चर करते हैं। हमारे इलेवेंथ एक्टर हैं, जो कि साथ ही साथ डायरेक्टर भी हैं, जिनका नाम है जो रूसो, जो हमें देखने को मिले थे Captain America Winter Soldier movie के अंदर डॉक्टर फाइन के रोल में, जिसके बाद हमें देखने को मिले थे सिविल वॉर मूवी के अंदर थियो ब्रेस के रोल में। उसके बाद हमें देखने को मिले थे एंड गेम मूवी के अंदर, जहाँ पे कैप्टन अमेरिका से बात कर रहे थे। साथ ही साथ यहाँ पे मैंने जितनी मूवी के नाम गिनवाए, यानी कि Captain America Civil War, Captain America Winter Soldier और एंड गेम, और साथ ही साथ एक और मूवी जिसके अंदर ये नहीं दिखे थे एक्टर के रोल में, जिसका नाम इन्फिनिटी वॉर है, उन सभी मूवी के ये डायरेक्टर रह चुके हैं और इनके भाई एंथनी रूसो भी डायरेक्टर रह चुके हैं। हमारे ट्वेल्थ एक्टर हैं एरॉन टेलर जॉनसन, जो कि हमें सबसे पहली बार देखने को मिले थे क्विक सिल्वर के रोल में एज ऑफ़ अल्ट्रॉन मूवी के अंदर। और अभी हमें फिर से एक बार देखने को मिलने वाले हैं मार्वल के एक और कैरेक्टर के रोल में, पर वो मूवी एमसीयू की नहीं है, वो मूवी सोनी की है, जिसका नाम है क्रेवन द हंटर, जो 2023 में रिलीज़ होगी। हमारी थर्टींथ एक्ट्रेस हैं जेनिफर कॉनोली, जो हमें सबसे पहली बार देखने को मिली थी 2003 की हल्क मूवी के अंदर। अब आप सोच रहे होंगे कि उसके बाद ही हमें कहाँ एमसीयू के अंदर देखने को मिली, तो अगर आपने स्पाइडरमैन होम कमिंग मूवी देखी है तो उसके अंदर आपको स्पाइडरमैन के जो नया सूट था उसके एआई के बारे में तो पता ही होगा, उसका नाम क्या था, उसका नाम कैरन था, तो उसकी वॉइस इन्होंने ही दी थी। हमारे फोर्टीन एक्टर हैं जॉस बर्लिन, जो हमें देखने को मिले थे थैनोस के रोल में एंड गेम और इन्फिनिटी वॉर मूवी के अंदर। लेकिन साथ ही साथ ये हमें मार्वल के एक और कैरेक्टर के रोल में देखने को मिले थे फॉक्स की एक मूवी के अंदर, जिसका नाम है डेडपूल 2, जिसके अंदर हमें एक केबल के रोल में देखने को मिले थे। और अब तो ट्वेंटी सेंचुरी फॉक्स के सारे राइट्स आ गए हैं डिज्नी के पास, यानी कि अब मार्वल के पास उनके सारे कैरेक्टर्स वापस आ गए, इसीलिए डेडपूल 3 डिज्नी के अंडर एमसीयू में बन रही है, जो कि एक काफ़ी कमाल की बात है और मैं तो काफ़ी एक्साइटेड हूँ डेडपूल 3 मूवी। लेकिन एक चीज़ जो हो सकता है आप लोगों को ना पता हो कि थैनोस के रोल के लिए पहली चॉइस जॉस बर्लिन नहीं थे, इससे पहले इस रोल को दिया जाने वाला था डेमियन पॉइटियर को, क्योंकि उन्होंने एवेंजर्स के मिड क्रेडिट सीन के अंदर थैनोस का रोल निभाया था, लेकिन उन्हें इस मूवी के लिए कास्ट नहीं किया गया, जॉस बर्लिन को ही कास्ट कर लिया गया थैनोस के रोल के लिए। हमारे फिफ्टींथ एक्टर हैं रे स्टीवेंसन, जो हमें सबसे पहली बार देखने को मिले थे थॉर मूवी के अंदर, यानी कि 2011 में आई हुई मूवी के अंदर वॉलस्टैक के रोल में हमें देखने को मिले थे। पर अगर आपको लगा कि सच में हमें 2011 की मूवी के अंदर सबसे पहली बार देखने को मिले थे मार्वल के अंदर, तो ये गलत है। हमें सबसे पहली बार देखने को मिले थे 2008 की movie Punisher war zone movie के अंदर, जहाँ पे मेन लीड में थे, यानी कि उस मूवी के हीरो थे। साथ ही साथ एक बहुत बड़ी ब्लॉकबस्टर मूवी जिसका क्रेज पूरे वर्ल्ड के अंदर बहुत ज़्यादा है, फ्रांस हो, जर्मनी हो, यूएस हो, मतलब कोई भी देश हो, वहाँ पे इस मूवी का क्रेज बहुत ज़्यादा और वहाँ पे ये उस मूवी के अंदर विलन के रूप में हमें दिखे हैं, जिस मूवी का नाम है ट्रिपल आर, यानी कि हमारे इंडियन मूवी। सो आशा करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपको इस वीडियो का पार्ट टू चाहिए तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, मैं इसके ऊपर पार्ट टू लेकर जरूर आऊँगा। मैं मिलता हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में।